सो, सुबह सुबह मैं चल पड़ा हूँ वीडियो की शूटिंग करने। काफ़ी अच्छी लोकेशन है, तो यहाँ पर शूट करेंगे आज की रील। आपने कई बार देखी होगी ये लोकेशन, अक्सर मैं आता रहता हूँ यहाँ पर शूट करने के लिए, क्योंकि अच्छी सी जगह यूज़ कर लेते हैं ना, क्योंकि आज वीडियो का टॉपिक भी कुछ इस प्रकार है जो कि सन का है, तो यहाँ पर सनरेज अच्छी आती है तो वीडियो बनाना बनता है। चलिए देखते हैं वीडियो कैसे बनाते हैं। Let's see. मैं ये जो भी कुछ करता हूँ ना, ये मेरा जो काम है जहाँ मैं रील्स बनाता हूँ और ये सारी चीज़ें करता हूँ, ये बेसिकली मैंने एक टाइम पर मैनिफेस्ट किया था। मेरे दिमाग में ये चलता था कि मुझे ऐसी लाइफ चाहिए, क्योंकि मुझे ये सब करना बहुत पसंद है, मुझे कंटेंट क्रिएट करना बहुत पसंद है, मुझे लोगों के साथ जर्नी शेयर करना काफ़ी पसंद है। तो मैंने बहुत पहले से इसकी शुरुआत की थी। मैं मैनिफेस्टेशंस भी करता था और मैं प्रैक्टिस भी करता था। मतलब ऐसा नहीं कि आप बस सोचते रहो और वो चीज़ हो जाएगी, वैसा नहीं होता है। आपको थोड़ा सा मैनिफेस्टेशन रखना होता है, पॉजिटिव एटीट्यूड, उसके साथ साथ there are few things जो आपको करनी पड़ती है। आप बस जुड़े रहिए मेरी जर्नी के साथ, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि कैसे आप मैनिफेस्ट भी कर सकते हैं अपनी लाइफ को। मैं हाल ही में एक सेवन डेज़ का वर्कशॉप भी लॉन्च करने वाला हूँ, जहाँ पर मैनिफेस्ट your life ही उसका नाम है। तो वहाँ पर मैं सारे सीक्रेट्स भी शेयर करूँगा। तो बस आप फॉलो करते रहिए मेरी जर्नी को। हमारे साथ बहुत सारे लोग भी जुड़ चुके हैं, वन मिलियन होने वाले हैं। तो just keep watching my journey और आपको काफ़ी सारी चीज़ पता चलेगी। और इस प्रकार के vlogs देखना अगर आपको पसंद है तो मुझे कमेंट में बताना। मैंने तो अभी इसको पोर्ट्रेट में शूट किया, लेकिन मैं फिर लैंडस्केप में भी करूँगा अगर आपको पसंद आता है। तो अभी मैं जाऊँगा वहाँ पर, वहाँ पर अच्छी सी जगह है। यहाँ पर थोड़ा आवाज़ आता रहता है क्योंकि यहाँ पर शायद बर्ड्स इतने रहते हैं पानी में और यहाँ पर मछली आए तो वो बर्ड्स मछली खाने आते हैं, तो इस पॉइंट पे आवाज़ बहुत आता है। लेकिन वहाँ पर सन्नाटा है, बिल्कुल कोई नहीं आता है, कुछ नहीं होता है, एकदम शांत जगह है। तो वहाँ जाकर आज की रील हम बनाने वाले हैं। वहाँ पर मैं सेटअप करूँगा, मैं दिखाता हूँ आपको सब कुछ आज। तो ये लोकेशन मुझे सही लगती है, ट्राईपॉड भी यहाँ पर हो जाएगा और पीछे बैकग्राउंड भी अच्छा आएगा। देखते हैं अब यहाँ पर मैं सेटअप करने की सोच रहा हूँ। सनलाइट्स भी आ रही है और सनलाइट सन गेजिंग meditation ही आज मैं शूट करने वाला हूँ, तो let's see. अभी जो भी टाइम लैप्स आपने देखा वो यहाँ पर शूट हुआ था। यहीं पर मैंने मेरा आईफोन रखा था, जान जल रही थी बट हो गया। और यहाँ पर हमारा सेटअप हो चुका है। यहीं पर मैं अपना यही फ़ोन लगाऊंगा, मेरे पास कोई कैमरा नहीं है अभी, मैं डायरेक्टली यही फ़ोन से शूट करूँगा और यहीं पर अपना फ़ोन लग जाएगा। ये रहा माइक, ये मैंने मेरे ट्राईपोड का कवर पीछे लटका दिया, नीचे गंदा ना हो। चलिए शूट करते हैं वीडियो।
थर्ड आई ओपन करना चाहते हो, एक ट्रिक बताने वाला हूं, लेकिन इससे पहले थर्ड आई को ओपन करने के लिए आपको काफी एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं। ये इजी चीज नहीं है, लेकिन मैं आपको यहां पर जो बताने वाला हूं ना, ये आपको हेल्प कर सकता है। आप जो meditation करते हो ना, उसमें ज्यादा पॉजिटिव फीडबैक्स मिलना आपको धीरे धीरे स्टार्ट हो सकते हैं।
इसमें करना कुछ नहीं, हमको सन की एनर्जीज को ग्रेस्प करना है। लेकिन इसके लिए एक वैदिक तरीका है जो हमारे पुरानों में हमारे जो पूर्वज थे वो यूज करते थे, लेकिन आज के यूथ को ये कोई सिखाता नहीं है। लेकिन मैं आपको ये बताता हूं कि कैसे करना है। इसमें दो चीजें हैं, आपको सन को कैसे देखना है और आपकी ब्रीदिंग पैटर्न कैसे होगी वो मैं आपको बताता हूं। सिंपल से सनलाइट जो पहली आती है ना धरती पर पड़े उससे पहले आप पे आनी चाहिए, जमीन पर पड़े ना उससे पहले सनलाइट आप पे आनी चाहिए। तो सुबह अगर उठ सकते हो छह सात बजे तो उठ जाओ और सन को देखो। सन को देखने के बाद आपको ना आंखें बंद कर लेनी, आंखें खुली नहीं रखनी। इससे होगा क्या कि सनलाइट डायरेक्टली आपके आंखों में नहीं आएगी। और ये भी एक साइंटिफिक टर्म्स है, मैं इसको समझाऊंगा नहीं यहाँ पर, लेकिन ये जब आंखें बंद करते हैं ना तो सनलाइट्स नहीं आती, लेकिन उसकी फोटॉन्स, उसकी एनर्जीज हमारे अंदर दिखती है हमको। अब आपको क्या करना है, आंखें बंद करके थोड़ा सा फेस को ऊपर करना है और आपकी जो ब्रीदिंग पैटर्न है ना वो कुछ इस प्रकार होनी चाहिए। आपको इनहेल करना है नोज से और एक्सहेल करना है आपके माउथ से, और जब एक्सहेल करते हो तो लंबे समय तक करना है। मैं आपको करके दिखाता हूं। इससे होगा क्या कि आपकी जो हवा निकल रही है ना उसकी वाइब्रेशंस आपके कानों में जाएगी एंड विद that आप जो सनलाइट की एनर्जीज ग्रेस्प कर रहे हो ना वो आपकी आंखों को हेल्प करेगी। इससे आपको बहुत ही ज्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं meditation में अपने प्रोसेस को जल्दी आगे बढ़ाने के लिए। ये करके देखना आप एक वीक तक और आपको फर्क देख।
एक मस्त इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं, मेरा काम कितना फास्ट होता है। देखो टाइम अभी हो रहा है पौने दस, ठीक है। मैं इधर सवा नौ को आया था, नाइन फिफ्टीन को। मैंने नाइन फिफ्टीन को आने के बाद यहाँ पर सब सेटअप किया, आपके साथ थोड़ी बातें भी की, व्लॉग शूट किए, टाइम लैप्स लिया वहाँ पर रखकर, सब कुछ किया। नाइन सिक्सटीन को मैंने, नाइन सेवनटीन को मैंने अपना शूटिंग स्टार्ट किया रील का। रील शूट हो गई पाँच मिनट में। उसके बाद मैंने एडिट भी कर दिया, यहीं पर खड़े खड़े, लैपटॉप की ज़रूरत नहीं है। एडिट करने के बाद कैप्शंस भी लिख दिए, थंबनेल भी बना दिया और पोस्ट भी कर दिया। और अभी सिर्फ पौने दस हो रहे हैं, यानी कि आधा घंटा हुआ और आधे घंटे में मैंने रील बना दी, व्लॉग शूट कर दिया, सब कुछ कर लिया। तो this is how आप प्रोडक्टिव हो जाते हो। जब आप ऑटोमेटिकली मेडिटेट करते हो, आप स्पिरिचुअली इंक्लाइंड होते हो ना, तो आपकी बॉडी भी आपके साथ काम करना शुरू करती है। वरना क्या होता है, नॉर्मली लोग कुछ करते नहीं है, बस बैठे रहते हैं। तो उनका क्या होता है कि वो काम करना चाहते हैं लेकिन उनकी बॉडी उनको साथ नहीं देती है। लेकिन जब आप स्पिरिचुअली इंक्लाइंड होते हो ना, तो एवरीथिंग जो भी आपकी बॉडी है, ये नेचर है, आपका माइंड है, आपकी सोल है, सब कुछ एक साथ यूनाइट होकर काम करता है। और yoga का मतलब भी यही होता है, यूनिटी। yoga का मतलब ये नहीं कि ए, ए, ए करना, एक्सरसाइज करना, नहीं, yoga मतलब यूनिटी होता है। तो ये फ़ायदे मिलते हैं हम लोगों को meditation करने के। इसलिए मैं कहता रहता हूँ आपको, इसीलिए मैं ये चीज़ प्रमोट कर रहा हूँ कि आप भी मेडिटेट करो, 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 करो। ये जो माइक देख रहे हो ना, ये ये लंबा सा माइक है। <laughs> ये माइक मैंने कितनी बार तोड़ा है। मैं जब भी ऐसे शूट करने आता हूँ, ये यहाँ पर पत्थर के अंदर फंस जाता है और फिर जब मैं माइक को खींचने की कोशिश करता हूँ तो ये यहीं से टूट जाते हैं। तो मैंने ऐसे माइक बहुत तोड़ा है, इसलिए अब संभाल संभाल के चीज़ें करता हूँ। मेडिटेटर होते हैं वो तोड़ते ज़्यादा है चीज़ें, क्योंकि उनका काम थोड़ा क्रेजी होता है। तो ये लोकेशन है जहाँ मैंने शूटिंग किया।
यहाँ पर आ, कोई आता नहीं है, बिल्कुल शांत रहती है ये जगह। लोग आते हैं लेकिन ये झाड़ियों के पीछे लोगों के खेत हैं, तो वहाँ पर लोग आते हैं। यहाँ लोगों का आना जाना कम होता है। यहाँ पर फिशर्स आते हैं जो मछली पकड़ते हैं, मछुआरे। ये लोकेशन में आप देखो, मैं आपको दिखाता हूँ मछली कैसे पकड़ी जाती है। यहाँ पर नॉर्मल विलेज लाइफ जहाँ होती है ना, वहाँ पर मछली ऐसे पकड़ते हैं। देख रहे हो ये जालें डाली हुई है इन लोगों ने, ये कहाँ तक जाती है देख रहे हो, वाइट वाइट जो पड़ा है ना, ये पूरी जाल है उनकी, ये फैली हुई है पूरी वहाँ तक। ये लोग मछली इस प्रकार से पकड़ते हैं, कुछ बेच आते हैं, कुछ खा लेते हैं। ये हर जगह पर आपको दिखेगा। सो ये इस प्रकार से मछली पकड़ते हैं और यहीं पर मैं वीडियो शूट करता हूँ। काफ़ी सारे लोग मुझे ये भी पूछते हैं कि मछली पकड़ना क्या क्राइम है, क्या ये सारी चीज़ें पाप लगता है। देखो मैं आपको इसके बारे में भी एक चीज़ें बताऊंगा। हमारे वैदिक रिचुअल्स, वैदिक बुक्स में भी ये बहुत सारी चीज़ें बताई गई है और हमारे कुछ पुराने स्टोरीज़ भी है जहाँ पर मछली पकड़ना was a kind of normal thing. तो मैं आपको जल्दी बताऊँगा किसी रील में। व्लॉग की एंडिंग करने वाला था लेकिन फिर मुझे दिख जाते हैं कुछ मेरे दोस्त, मैं आपको दिखा देता हूँ। वो देखो यहाँ पर आ रहे हैं दूर दूर। ये सारी अभी क्या करेगी, इस नदी में जाकर आराम से बैठेगी और चील मारेगी। तो इनसे थोड़ी सी बातें कर सकते थे लेकिन वो काफ़ी दूर है, मैं वहाँ तक जा नहीं रहा हूँ। मेरा रास्ता यहाँ पर है और वो यहाँ पर जा रहे हैं। सो एनीवेज ये भाग गए। ये देखिए आ रहे हैं दूसरे भी, देखते हैं अप्रोच कर पाते हैं नहीं। हाय <laughs> अंकल पीछे से बोल रहे नहीं मारेंगे अब <laughs> मुझे नहीं मार सकते ये, हमारा इनसे बहुत अच्छा मिलाप है। काफ़ी सारे लोग गाय को इज्जत देते हैं, भैंस को नहीं देते हैं, बट रिमेंबर भैंस are also a source of thing, वो नहीं हार्म करते हमको। मैंने ब्लॉग की एंडिंग कर दी थी लेकिन मैं अब यहाँ से जा रहा हूँ। यहाँ पर कचरा बहुत रहता है, यहाँ पर लोग आते हैं और कचरा करके जाते हैं। काफ़ी सारे लोग यहाँ पर गलत गलत काम भी करते हैं। तो मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ, इसलिए मैंने ब्लॉग को फिर से शूट करना स्टार्ट किया। एंडिंग तो मैंने कर ही दी है, तो एंडिंग वहाँ की दिखेगी और ये यहाँ का मैं बात कर रहा हूँ इस चीज़ की। ये देखो यहाँ पर लोग अपनी कोई भी चीज़ होगी ना, शायद ब्लैक मैजिक का कुछ होगा या फिर नॉर्मल भगवान के फ़ोटोज़ होंगे, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर रखी होती है। एंड this is natural, ठीक है, इसमें कोई ऐसी गलत चीज़ नहीं है। झाड़ के पास रख रहे हैं, इट इज़ वेरी गुड. अगर हम पानी में डालेंगे तो ये पानी को पॉल्यूट करेगा, उससे अच्छा अगर आप यहाँ पर सारी चीज़ें रखते हो, काफ़ी अच्छी चीज़ है। वैसे तो इस तरह के प्लास्टिक के फ़ोटोज़ भी यूज़ नहीं करने चाहिए भगवान के, मैं तो ये कहूँगा पेज के करो, क्योंकि पेज एटलीस्ट ज़मीन में डिग्रेड हो जाता है, प्लास्टिक नहीं हो पाता है। तो जो पेज के फ़ोटोज़ होते हैं ना वो काफ़ी अच्छे होते हैं यूज़ करने के लिए, लेकिन क्या कर सकते हैं अब जो है वो है। तो ऐसा कुछ है यहाँ पर, ये पेड़ है और यहाँ पर चीज़ें रखी होती है। और भी बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ मैं रहता हूँ, मैं आपको दिखाऊंगा कई और व्लॉग में।
चलिए अब एंडिंग वहाँ की देख लीजिए आप। तो ये था आज का छोटा सा व्लॉग जहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि कैसे मैं चीज़ें करता हूँ। मैं अकेला हूँ, वन मैन आर्मी सब कुछ करता हूँ, ठीक है। तो जो भी कुछ आप देखते हैं मैं अकेला ही कर लेता हूँ, अभी मेरे साथ कोई नहीं है, मैं अकेला ही टीम हूँ मेरी, और मेरा जो अंदर का साथी है वो मेरे साथ रहता है। तो इस प्रकार के vlogs, इस प्रकार की मेरी लाइफ देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको देखना पसंद है, तो मैं आपको ऐसी बहुत सारी चीज़ें vlogs के सहारे दूंगा। मैं एंटरटेनमेंट के लिए vlogs नहीं बनाता हूँ, मैं vlogs बनाता हूँ ताकि आपको मेरे ही vlogs से इंस्पिरेशन मिले, कुछ सीखने को मिले, जो मैंने आज बहुत सारी चीज़ें शेयर करी। तो मुझे अपने व्यूज़ बताओ कमेंट्स में, और अगर आप ऐसी vlogs और ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगली बार से मैं व्लॉग इस प्रकार बनाऊंगा अगर आपको अच्छी लगती हो तो। अभी तो मैंने इस प्रकार बनाया ताकि मुझे पता चले, तो मुझे कमेंट करके बताओ। फिलहाल के वीडियो के लिए इतना ही, नमस्कारम।